हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस टेक केयर चैनल में। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो छिपकली पे है, जो कि सभी के घरों में कभी ना कभी देखने को मिली जाती है। दोस्तों, छिपकली में तो बहुत ही डरावनी होती है, लेकिन शगुन शास्त्र की माने छिपकली हमें जाने अनजाने कुछ शुभ और अशुभ संकेत दे जाती है। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। अगर आपके दाहिने पैर पर छिपकली गिरे तो इसका मतलब है आपको यात्रा से लाभ होगा, और अगर आपके बाएं पैर पे छिपकली गिरे तो घर में दुख, कलह और बीमारी का आगमन होने वाला है। और बात कर ले घुटने की, तो अगर दाएं घुटने पर छिपकली गिरे तो इससे आपको यात्रा का मौका मिलता है, और यदि बाएं घुटने पे छिपकली गिरे तो बुद्धि में हानि होती है। अगर आपके दाहिनी हथेली पर छिपकली गिर जाती है तो ये नए वस्त्र मिलने का सूचक होता है, और अगर आपके बाईं हथेली पे गिरे तब धन की हानि मानी जाती है। अगर आपके बाएं आंख पे छिपकली गिरती है तो इसका मतलब होता है कि जल्द ही बहुत बड़ी हानि होने वाली है। अगर दाहिने आंख पर छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि किसी दोस्त से मुलाकात होगी। अगर आपके बाएं कंधे पे छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि आपके नए शत्रु बनेंगे, और अगर दाहिने कंधे पे छिपकली गिरे तो आपको विजय की प्राप्ति होगी। अगर आपके दाहिने पीठ पर छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है सुख मिलने वाला है, और अगर बाएं पीठ पे छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है कि कोई रोग आपको होने वाला है, और अगर पीठ के बीच में गिरे तो घर में बहुत बड़ी कलह आने वाली है। अगर आपके दाहिने कान पे छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि आपको आभूषण की प्राप्ति हो सकती है, और अगर बाएं कान पर छिपकली गिरे तो इसका मतलब है कि आपकी आयु में वृद्धि होगी। अगर आपके नाक पे छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है कि आपका जल्द ही भाग्योदय होने वाला है। मुख पे छिपकली गिरने का मतलब आपको मधुर भोजन की प्राप्ति होगी, और गर्दन पे छिपकली गिरे तो यश की प्राप्ति होती है, और अगर पेट पे छिपकली गिरे तो आभूषण की प्राप्ति होती है। अगर आपके बाएं गाल पे छिपकली गिरती है तो इसका मतलब है आपकी किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी, और अगर दाएं गाल पे छिपकली गिरे तो इसका मतलब है आपकी उम्र बढ़ेगी।
अगर आपके नाभि पे छिपकली गिरती है तो आपकी किसी मनोकामना पूरी होने का संकेत है। और अगर आपके मूछ पे छिपकली गिरे तो इसका मतलब है आपको किसी सम्मान की प्राप्ति होगी। कंठ पे छिपकली गिरने का मतलब है शत्रुओं का नाश होगा और कमर के बीच में अगर छिपकली गिरे तो आर्थिक लाभ होगा। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि छिपकली पे गिरने पे हमें क्या उपाय करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके ऊपर भी कभी छिपकली गिर जाए तो सबसे पहले आप अपने सभी वस्त्रों को बदल लें और फिर बदलने के बाद अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव कर ले और कुछ दान के लिए ज़रूर निकाल दें। दोस्तों, ये तो है कुछ बातें जो छिपकली से जुड़ी हुई थी। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड, बने रहिए मेरे इस चैनल में। Bye bye, take care.